Good morning to all of you and welcome. दोस्तों, बहुत ही लंबे इंतज़ार के बाद Bihar Paramedical 2019 का सेकेंड काउंसलिंग के लिए अपडेट आया है। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट थे जो 2019 में सेकेंड काउंसलिंग के लिए अपग्रेड करवाया था, यानी कि मनपसंद कॉलेज नहीं मिला था तो सेकेंड काउंसलिंग के लिए अपग्रेड करवाए थे, जिससे कि उनको मनपसंद कॉलेज मिल जाए। लेकिन ये हुआ था कि सेकेंड काउंसलिंग आयोजित ही नहीं हुआ था, जिसके कारण बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट थे जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन तो करवा लिए थे, उसको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का स्लिप भी मिल गया था, लेकिन एडमिशन नहीं हुआ था। तो ऐसे सभी स्टूडेंट के लिए बहुत ही बड़ी अपडेट है सेकेंड काउंसलिंग को लेकर के, जो 2019 में जारी नहीं हुआ था या फिर आयोजित नहीं हुआ था। वीडियो को पूरा देखिएगा और एक बार आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा लिए लेकिन अभी तक सेकेंड काउंसलिंग का इंतज़ार कर रहे हैं, तो उन तक के पास ये वीडियो पहुंच जाना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप अगर खुद से चेक करना चाहते हैं तो B C E C E board जैसे ही सर्च करेंगे ये वेबसाइट आएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर D C E C E पर इस सेक्शन पर आकर के क्लिक करना है। तो आपके सामने कुछ इस तरह से पेज ओपन होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो लेटेस्ट नोटिफिकेशन है 29 अक्टूबर का, आपको इस पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के पश्चात कुछ इस तरह से पेज आपका ओपन होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डिप्लोमा सर्टिफिकेट प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा 2019, तो 2019 का ही ये नोटिफिकेशन है। यहाँ पर बताया जा रहा है कि सरकारी या फिर निजी क्षेत्र के पैरामेडिकल इंटर स्तरीय जो भी कॉलेज हैं, तो पैरामेडिकल यानी कि पीएम पाठ्यक्रम समूहों में प्रवेश से संबंधित आवश्यक सूचना यहाँ पर जारी की गई है। मैं आपको केवल मेन पॉइंट बता देता हूँ। पैरामेडिकल कोर्स में जो है एएनएम और जीएनएम संस्थानों में नामांकन लेने के लिए जो 2019 में सेकेंड काउंसलिंग होना था वो नहीं हुआ था। तो वैसे सभी स्टूडेंट जो है सेकेंड काउंसलिंग में भाग लेंगे जिन्होंने अपग्रेड करवाया था। तो यहाँ पर हम आपको शॉर्ट में समझा देते हैं। तो, तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि 2019 पैरामेडिकल कोर्स ग्रुप के वैसे सभी अभ्यर्थी जिनका D C E C E 2019 के प्रथम काउंसलिंग में सरकारी या गैर सरकारी नर्सिंग संस्थानों में सीट आवंटित हुआ था, लेकिन नामांकन न लेकर के उन्होंने अपग्रेड किया। क्यों? क्योंकि कॉलेज पसंद नहीं आया था फर्स्ट काउंसलिंग में, तो सोचा कि सेकेंड काउंसलिंग के लिए अपग्रेड कर देते हैं, तो उसके लिए यस का विकल्प चुने थे। तो वैसे सभी अभ्यर्थी अपने अपने संस्थान में ही बारह ग्यारह यानी कि बारह नवंबर तक अपना नामांकन ले लेंगे। मतलब कि जो कॉलेज आपको पहले अलॉट हुआ था उसी कॉलेज में आपको 12 नवंबर तक नामांकन ले लेना था, जो आपको फर्स्ट काउंसलिंग में अलॉट हुआ था। यहाँ पर आपको सेकेंड काउंसलिंग के लिए फिर से कॉलेज अलॉट नहीं किया गया है, बल्कि प्रथम काउंसलिंग में ही जो कॉलेज आपको मिला था उसी कॉलेज में आपको 12 ग्यारह यानी कि 12 नवंबर तक अपना नामांकन सुनिश्चित कराना है। जो अभ्यर्थी संबंधित संस्थानों में नामांकन ले चुके हैं फर्स्ट काउंसलिंग में ही, वे वही नामांकित रहेंगे, तो उनको कोई भी कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। जिन्होंने अपग्रेड किया था, जो पहले कॉलेज अलॉट था हुआ था, उसी कॉलेज में 12 नवंबर तक आपको एडमिशन लेना है। तो यहाँ पर जो है लिस्ट भी बताया गया है कि अपरिहार्य कारण से इस संस्थान में जो नीचे दिया गया है, तो इस संस्थान में आवंटित अभ्यर्थियों का नामांकन नहीं लिया गया है। तो आप सभी अगर इस संस्थान से हैं तो एक बार देख लीजिए, इस लिस्ट में अगर आपका कॉलेज आता है तो 12 नवंबर तक आप सभी कॉलेज पहुंचिए और जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाने के बाद आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का स्लिप मिला होगा, अपग्रेडेशन का स्लिप मिला होगा, वो स्लिप आप अपने साथ में ज़रूर ले जाइए। अब आप यहाँ पर नीचे आएंगे तो यहाँ पर देख पाएंगे कि 2019 के प्रथम ऑनलाइन काउंसलिंग के आधार पर उपरोक्त संस्थानों में सीट आवंटित हुआ था, तो उसके द्वारा पूर्व में दिए गए चॉइस के अनुसार मेधा सहविकल्प के आधार पर पुनः सीट आवंटित कर सूची के सूची जो है वेबसाइट पर उपलब्ध करा दी गई है। तो आप सभी एक बार जो है फिर से डाउनलोड कर लीजिए अपना रैंक और देख लीजिए कि कौन सा कॉलेज आपको मिला था, अगर आपको याद नहीं है तो। इसके बाद सभी संबंधित अभ्यर्थी का reserve provisional seat allotment order जो मिला था, यानी कि कह सकते हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आप करवाए थे, तो जितना भी नोडल सेंटर पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाया गया था वैसे सभी डॉक्यूमेंट्स को क्या किया गया है कि संबंधित संस्थान को भेज दिया गया है। आप सभी को पता है कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आ, कुछ कॉलेज का समूह बना करके एक नोडल कॉलेज बनाया गया था जहां पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ था, तो वहां पर सभी का डॉक्यूमेंट्स जमा कर लिया गया था, तो वो सभी डॉक्यूमेंट्स कॉलेज को भेज दिया गया है। तो आप सभी उस कॉलेज का पता कीजिए जो कॉलेज आपको अलॉट हुआ है और उस कॉलेज में पहुंच करके नामांकन कंफर्म करवाइए। साथ ही साथ सभी साथ ही साथ सभी संबंधित अभ्यर्थी जो भी है उनको एसएमएस के माध्यम से सूचित किया जा रहा है। साथ ही साथ संबंधित अभ्यर्थी अपने सभी मूल प्रमाण पत्र जो पूर्व में रिपोर्टिंग सेंटर द्वारा उपलब्ध कराए गए हैं, तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन स्लिप आपको मिला होगा जो हम आपको अभी जिक्र करके बताए हैं।
तो उसके साथ आपको पहुंचना है, जो कि 30 अक्टूबर से ही नामांकन स्टार्ट है। 12 नवंबर के बीच आप सभी को नामांकन करा लेना है, जो पूर्व में आपको संस्थान आवंटित हुआ था। तो ध्यान में रखना होगा कि आप सभी को reserve provisional seat allotment letter प्राप्त कर लेना है, नामांकन करा लेना है। इसके बाद जो है सभी संबंधित जितने भी सरकारी या फिर गैर सरकारी संस्थान है, तो जो भी निर्देश दी गई है उसके आलोक में जो है आप अपना जो भी एडमिशन की प्रक्रिया है पूरी कीजिए। साथ ही साथ आगे का जो भी द्वितीय काउंसलिंग को लेकर के बहुत सारे सवाल होंगे कि उसके लिए अलग से सीट अलॉटमेंट जारी किया जाएगा, तो यहाँ पर साफ-साफ बताया गया है कि 2019 का द्वितीय काउंसलिंग नहीं होगा, बल्कि पहले काउंसलिंग के आधार पर ही जो कॉलेज आपको मिला था उसी कॉलेज में जाकर के एडमिशन कंफर्म कराना होगा, जिन्होंने अपग्रेड किया था डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाने के बाद। तो इस तरह से आप सभी नामांकन अगर नहीं लेते हैं तो वह नामांकन हेतु अपना दावा खो देंगे, इसके जिम्मेदारी पार्षद की नहीं होगी। बेवकूफ़ बना रहा है सभी को, इतने दिन से सेकेंड काउंसलिंग को लेकर के कोई भी नोटिफिकेशन नहीं दिया। सभी स्टूडेंट इंतज़ार करते करते इस बार ग्रेजुएशन में भी नामांकन ले लिए होंगे बहुत सारे स्टूडेंट, उनके पास भी बहुत सारे के पास डॉक्यूमेंट्स होगा ही नहीं, लेकिन फिर भी कोशिश कीजिए अगर आपके पास है या जिनके पास है वो एडमिशन कंफर्म कराना चाहे तो करवा सकते हैं। अगर कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा, कोशिश करेंगे जहाँ तक संभव हो मैं आपका हेल्प करूँ। तो आगे की वीडियो बहुत जल्द आएगी, अगर इस पर कोई अपडेट आती है तो, नहीं तो इस पर कोई भी वीडियो आगे नहीं आएगी। आप हमें कमेंट करके जो भी डाउट होगा वो आप हमसे पूछ सकते हैं। धन्यवाद।